Well good evening friends, welcome to our study channel move on study. तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के सामने science test series number one लेके आऊँ, जो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस होने वाला है। अपकमिंग पेपर यानी कि रेलवे टेक्नीशियन और रेलवे एएलपी या फिर बीपीएससी टायर 4.0 का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस होने वाला है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं आज का क्लासेस स्टार्ट करता हूँ। देख सकते हैं क्वेश्चन क्या लिख रहा है पहला। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन लिख रहा है, लौह चुंबकीय पदार्थों में एक प्रयुक्त क्षेत्र द्वारा चुंबकीकरण से उत्पन्न शुद्ध चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, लौह चुंबकीय पदार्थों में एक प्रयुक्त क्षेत्र द्वारा चुंबकीकरण से उत्पन्न शुद्ध चुंबकीय आघूर्ण प्रयुक्त क्षेत्र से जुड़ जाता है, यानी कि ये जुड़ता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि प्रयुक्त क्षेत्र में ये जुड़ता है। क्लियर है। चलिए अब मैं आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा बताता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग जानेंगे लौह चुंबकीय क्षेत्र होता क्या। देखिए लौह चुंबकीय क्षेत्र उस चुंबकीय क्षेत्र को बोलते हैं। सबसे पहले आप लोग याद रखिएगा चुंबक के कुल तीन प्रकार होते हैं, फेरोमैग्नेटिक चुंबक, फेरोमैग, फेरोमैग्नेटिक मैग्नेट, डायमैग्नेटिक और एक होता है पारामैग्नेटिक। क्लियर है। तो फ्रेंड्स हम लोग सबसे पहले बात करते हैं लौह चुंबक का, जिसे इंग्लिश बोलते हैं फेरोमैग्नेटिक। तो फेरोमैग्नेटिक उसे कहते हैं जिसे, देखिए इसका एग्जांपल मैं देता हूँ। देखिए सबसे पहले एफ ई लिखना पड़ेगा, एफ ई यानी कि लोहा यानी आयरन हो गया, उसके बाद कोबाल्ट को लिखना पड़ेगा और निकेल। ये तीनों जो एग्जाम्पल है आप लोग का, ये लौह चुंबकीय पदार्थ होते हैं, यानी कि फेरो मैग्नेटिक है। क्लियर है। इसके साथ फ्रेंड्स आप लोग को अगर बात करते हैं डाई का, तो देखिए प्रतिचुंबक होता है, तो एच टू ओ अगर आप लिखते हैं यानी कि जल लिखते हैं, या फिर एन टू यानी नाइट्रोजन ऑक्साइड लिखते हैं, तो ये सारे को हम लोग बोलते हैं प्रतिचुंबक। क्या लिखते हैं? प्रतिचुंबक। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप लोग कॉपर भी इसमें लिख सकते हैं और जिंक, ये कॉपर जिंक भी लिख सकते हैं। इसके साथ फ्रेंड्स आप लोग ए यू को लिख सकते हैं और ए जी। ये सारे जो मैं एग्जाम्पल लिखा हूँ ये सारे प्रतिचुंबकीय उदाहरण है। क्लियर है। जिसे हम लोग बोलते हैं डायमैग्नेटिक। क्या बोलते हैं? डायमैग्नेटिक बोलते हैं। वही बात करते हैं लास्ट में, यानी कि पारामैग्नेटिक की बात करते हैं, तो पारामैग्नेटिक में अणु के रूप में होता है, यानी के ओ टू लिख सकते हैं, इसके साथ साथ ओ टू लिख सकते हैं। ये अनुचुंबकीय होते हैं। और तत्व के तौर पे देखा है तो सोडियम हो गया और एल्युमिनियम हो गया या फिर प्लेटिनम हो गया। ये सारे एग्जाम्पल आप लोगों को होता है पैरामैग्नेटिक का। क्लियर है। चलिए अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है ये। रेडियो एक्टिव पदार्थ से उत्सर्जित बीटा कण है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ रेडियो एक्टिव पदार्थ से उत्सर्जित बीटा कण जो है वह नाभिक से उत्सर्जित आवेशित होता है, यानी नाभिक से उत्सर्जित आवेशित कण होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि इसका राइट आंसर क्या ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए अब मैं इसी के बारे में आप लोग को बताना चाहता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग को मैं बताना चाहता हूँ, देखिए रेडियो एक्टिव उसे कहते हैं जिससे अल्फा बीटा और गामा, यानी कि वैसे तत्व जिससे अल्फा बीटा गामा रे निकलती है उसे बोलते हैं रेडियो एक्टिव। ये तीन किरण परमाणु के नाभिक से निकलता है। सबसे पहले जो किरण निकलता है वो अल्फा रे निकलता है, फिर निकलता है आप लोग का बीटा रे निकलता है, लास्ट में निकलता है गामा रे। देखिए तीनों याद रखिए, अल्फा बीटा गामा।
और फ्रेंड्स याद रखिएगा अल्फा रे अगर निकलता है, देखिए हीलियम के रूप में निकलता है ये, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना टू होता है, एटॉमिक मास कितना फोर। तो इसका जो नेचर होता है वो हमेशा पॉजिटिव वे में होता है। क्या होता है ये पॉजिटिव वे में होता है। वही बात करते हैं बीटा में, तो फ्रेंड्स बीटा में जो होता है आप लोग का जो इसमें इलेक्ट्रॉन रहता है वो नेगेटिव के रूप में रहता है। क्या होता है ये नेगेटिव के रूप में रहता है, यानी कि इसमें ये ऋणात्मक होता है, यानी नेगेटिव होते हैं। वही बात करते हैं फ्रेंड्स गामा रे का, तो ये फ्रेंड्स न्यूट्रल होता है, यानी ये क्या होता है न्यूट्रल होता है, जिसे हम लोग उदासीन कहते हैं इंग्लिश में, हिंदी में, ठीक है। ये चीज़ों को आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए एक और फैक्ट्स मैं बताता हूँ। देखिए सबसे पहले याद रखिएगा किसी रेडियो एक्टिव यानी या फिर रेडियो सक्रिय तत्व से अल्फा किरण निकलने पर उस तत्व में परमाणु संख्या परमाणु संख्या दो से परमाणु संख्या चार से घट जाती है। या फिर फ्रेंड्स याद रखिएगा अल्फा रे से, देखिए अल्फा रे में मान लीजिए कि यहाँ पे परमाणु संख्या है मान लीजिए कि एटी, सॉरी मान लीजिए कि मैं 92 लिखा हूँ, इसका एटॉमिक मान मास लिखा मान लो कि चार लिखा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से अगर अल्फा रे निकलता, देखिए अल्फा रे अगर निकलेगा तो इसका एटॉमिक नंबर जो होता है, देखिए सबसे पहले मान लीजिए कि कोई मान लीजिए तत्व था ए था मान लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड इसका जो अल्फा रे हो, जो अल्फा रे निकलेगा तो एटॉमिक नंबर जो होता है वह दो घट जाएगा। सबसे पहले ये दो घट जाएगा, यानी कि 92 में से हम लोग दो को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, होपफुली आप लोग को पता होगा 90 बचेगा, क्लियर है। इसके साथ साथ फ्रेंड परमाणु द्रव्यमान यानी एटॉमिक मास में से आप लोग को चार को घट जाएगा, यानी कि 200 बचेगा। ये होता अल्फा रे का रूप में, क्लियर है। वही बात करते हैं देखिए बीटा किरण से, तो बीटा किरण में क्या होता है, अगर फ्रेंड्स मान लीजिए कि देखिए कोई तत्व लिखे हैं, मान लीजिए कि कोई तत्व लिखे हैं, मान लीजिए कि कोई भी तत्व लिखे ए, ठीक है, और उसका एटॉमिक नंबर मान लीजिए कि 95 लिखे और एटॉमिक मास जो होता है मान लीजिए कि इसका 200, 200 है, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोग बीटा रे निकालते हैं तो बीटा रे निकालने पे इसमें क्या होता है ध्यान रखिए, इसका परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि होती है, यानी ए जो है ना यहाँ पे आप लोग का 96 हो जाएगा, ये जो का तो रहता है, ये भी आप लोगों को फोकस करना पड़ेगा, क्लियर है। और गामा किरण निकलने से परमाणु क्रमांक एवं परमाणु द्रव्यमान दोनों अपवर्तित होता है, यानी दोनों पर कोई भी इफेक्ट्स नहीं होता, ये आप लोग को ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप लोग याद रखिएगा रेडियो सक्रियता मापने वाले यंत्र को गेगर मूलर काउंटर यानी जीएमसी कहते हैं, यानी कि फ्रेंड रेडियो सक्रियता को मापने वाले, देखिए मैं लिख देता हूँ, रेडियो एक्टिविटी या फिर रेडियो सक्रियता को मापने वाले यंत्र को जीएमसी कहते हैं, जीएमसी कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है गेगर मूलर काउंटर होता है, क्लियर है। और सबसे अधिक रेडियो सक्रिय तत्व जो होता है वह रेडियम होता है, क्या होता है रेडियम होता है, जिसका एटॉमिक नंबर क्या, सॉरी जिसका स्ट्रक्चर, जिसका सिंबल क्या होता है आर ए होता है। और रेडियो सक्रियता की इकाई जो होता है ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे क्या होता है, क्यूरी होता है, क्योंकि मैडम क्यूरी ने इसका सर खोज किया था, इसी वजह से नोबेल अवार्ड भी मिला था। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप लोग ये भी याद रखिएगा रेडियो सक्रियता की इकाई क्यूरी के साथ साथ रदरफोर्ड भी आप लोग लिख सकते हैं, रदरफोर्ड भी आप लोग लिख सकते हैं, ये दोनों चीज़ों को आप लोग मेंशन कर सकते हैं। इसके साथ फ्रेंड्स आप लोग ये याद कीजिए एक क्यूरी का जो वैल्यू होता है, देखिए ये भी क्वेश्चन काफ़ी तगड़ा है, एक क्यूरी का जो वैल्यू होता है थ्री पॉइंट सेवन, देखिए मैं लिख देता हूँ three point seven into ten to power ten विखंडन पर सेकेंड होता है। ये सारी चीज़ों को आप लोग ध्यान में रखिएगा, क्लियर है। तो देखिए एक क्वेश्चन से मैं कितना आप लोग को एक्स्ट्रा फैक्ट्स बता रहा हूँ, इसलिए मैं आप लोग के बीच में क्लास लेके आया हूँ।
चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस होने वाला है। चलिए इस क्वेश्चन को मैं डिस्कस करता हूँ। देखिए पानी एवं शीशे का अपवर्तनांक, देखिएगा ध्यान से सीखिएगा, मैं सब समझा दूंगा। देखिए पानी एवं शीशे का अपवर्तनांक, तो फ्रेंड्स सबसे पहले क्या लिखा है, पानी एवं शीशे का अपवर्तनांक क्रमशः four by three and three by two है, तो शीशे के सापेक्ष पानी का अपवर्तनांक क्या होगा। देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें अपवर्तनांक को म्यू से डिनोट करते हैं, क्लियर है। अब देखिए जिसके सापेक्ष बोल रहा, शीशे के सापेक्ष पानी का, जो जिसके बोलेगा सबसे पहले देखिए यहाँ पे अगर क्वेश्चन को फोकस करते हैं फ्रेंड्स तो आप लोग यहाँ देखिए सबसे पहले शीशा के बारे में बोल रहा, तो जो शुरू में बोला उसको हम लोग ऊपर ले लेते हैं, यानी जी लिख देंगे, और किसका वाटर के सापेक्ष में, तो हम लोग नीचे क्या लिखेंगे यहाँ पे वाटर यानी डब्ल्यू लिखेंगे। अब देखिए फार्मूला लिखने का तरीका क्या होता है, देखिए शीशे के सापेक्ष पानी का अपवर्तनांक यानी किसका निकालना, पानी का, तो जिसका निकालने का यानी म्यू वाटर का निकालना, तो आप लोग वाटर को डब्ल्यू लिख दीजिएगा और अब देखिए यहाँ पे किसका सापेक्ष था, ग्लास का, तो जी कर दीजिएगा। ये होता फार्मूला। अब सबसे पहले वाटर का हम लोग देखेंगे तो पानी का अगर आप लोग अपवर्तनांक देखिए तो कितना दिया था, फोर बाय थ्री दिया था, और ग्लास का कितना दिया था, थ्री बाय टू दिया। अब फ्रेंड इसे अगर आप लोग सॉल्व करते हैं तो देखिए मैं इसे ब्राउन कलर से चेंज करता हूँ, देखिए फोर को टू से गुना किया एट आ गया, थ्री को थ्री से गुना किया नाइन आ गया, तो ये होता है आंसर, यानी कि एट बाय नाइन आंसर होगा, क्लियर है। और म्यू जो लिखो उसे बोलते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं। फ्रेंड्स इसमें सिंपल ध्यान में रखिएगा, ये आप लोग को लिखने का तरीका होता है, यानी कि जिसके शीशे के सापेक्ष, तो अगर सबसे पहले शीशे को जी ली दिए, पानी का निकालना था, और इसमें जब फार्मूला बैठाएंगे तो अपोजिट होता है, mu W by mu G होता है। ये इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिए, यानी फिर जिस चीज़ का अपवर्तनांक निकालने बोलता है सबसे पहले वैल्यू उसका निकाल, उसका बट्टा सेकंड वाला का रेशियो निकालते हैं, क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, एस टी पी पर चौवालीस पॉइंट आठ लीटर कार्बन डाइऑक्साइड में मोलों की संख्या क्या होगी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोगों को मैं बताता हूँ मोलों की संख्या एन का जो फार्मूला निकालना पड़ेगा, एस टी पी का आयतन सबसे पहले यहाँ पे लिखिएगा एस टी पी का आयतन या फिर एस टी पी का वॉल्यूम लिख सकते हैं, बट्टा क्या है बाईस पॉइंट चार लिखिएगा। तो अगर आप लोग फोकस करते हैं तो देखिए एस टी पी का आयतन कितना दिया था, चौवालीस पॉइंट चौवालीस पॉइंट आठ दिया है, क्लियर है। और सी ओ टू का अगर आप लोग निकालते भी हैं तो आप लोग का आएगा ट्वेंटी टू पॉइंट फोर आता है, इसे डिवाइड कीजिए कितना आएगा, दो आएगा, कितना आएगा, दो आएगा। तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, क्लियर है। ये राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ किसी भी गैस का, किसी भी गैस का एक मोल का जो आयतन होता है, यानी किसी भी गैस का एक मोल का जो आयतन होता है यानी एस टी पी पर बाईस पॉइंट चार, ये याद रखिएगा बाईस पॉइंट चार लीटर होता है, इसलिए मैं आप लोग के सामने मेंशन किया था। तथा बाईस पॉइंट चार लीटर में अणुओं की संख्या एवोगाद्रो की संख्या की बराबर होता है, क्लियर है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप लोग को मोलों की संख्या का फार्मूला भी मैं बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले मोलों की संख्या को हम एन लिखते हैं, तो एन इजकल टू क्या होता है, द्रव्यमान बटा अनुद्रव्यमान, या फिर यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं द्रव्यमान बटा अनुद्रव्यमान, यानी कि small M by capital N भी आप लोग लिख सकते हैं, या फिर यहाँ पे अनुद्रव्यमान लिख सकते हैं। ये सारी चीज़ों को आप लोग मेंशन कर सकते हैं, क्लियर है। और एक अवोगाद्रो का जो वैल्यू होता है, ये क्वेश्चन एएलपी में पूछता है, देखिए six point zero two two into ten to power twenty three होता है, ये भी आप लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा। क्लियर है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। देखिए मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण की, की आधार थी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग को मैं बताना चाहता हूँ, मेंडलीफ को आवर्त सारणी का पिता कहते हैं। सबसे पहले याद रखिएगा पीरियोडिक टेबल का फादर किसे कहते हैं, मेंडलीफ को कहते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि मेंडलीफ को ही आवर्त सारणी का पिता क्यों कहते हैं, क्योंकि सर मेंडलीफ पहला साइंटिस्ट है या फिर केमिस्ट है जिन्होंने पहली बार किसी भी पीरियोडिक टेबल को बनाने के लिए रो और कॉलम यानी कि फ्रेंड्स वर्ग और समूह का तैयार किया था। या इन्होंने जब पीरियोडिक टेबल अपना बनाना स्टार्ट किया था तो फ्रेंड्स इसके यानी देखिए इसके जब पीरियोडिक टेबल बनाया था इसके यानी कि आवर्त सारणी में इसने कुल आवर्त की संख्या छः रखा था और वर्ग की संख्या आठ रखा। तो पहला श्रेय इन्हीं का जाता है, इस वजह से इन्हें क्या बोलते हैं, आवर्त सारणी का पिता कहते हैं। और फिर इन्होंने अपना पीरियोडिक टेबल जो बनाया था वह परमाणु द्रव्यमान पर आधारित किया था। परमाणु द्रव्यमान जिसे एटॉमिक मास यानी ए से डिनोट करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि परमाणु द्रव्यमान पर आधारित था। क्लियर है। और इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये क्रिएट हुआ था फ्रेंड्स, इन्होंने समस्थानिकों के लिए जगह नहीं छोड़ा था और इसके साथ साथ फ्रेंड्स बहुत सारे गैसों के लिए या फिर अक्रिय गैसों के लिए अक्रिय गैसों के लिए जगह ही नहीं छोड़ा था। और इसके साथ फ्रेंड्स बहुत सारे तत्व ऐसा था जैसे निकेल का और कोबाल्ट में आप लोग देखेंगे निकेल कोबाल्ट, तो निकेल और कोबाल्ट में ज़्यादा परमाणु मास होना चाहिए था कोबाल्ट का, लेकिन यहाँ पे आप लोग देखिएगा पीरियोडिक टेबल में तो निकेल का होता। तो ये सारे देखिए इसका होता अट्ठावन पॉइंट सिक्स होता, इसका होता अंठावन पॉइंट फोर होता। तो ये सारे कन्फ्यूजन के वजह से मेंडलीफ के आवर्त सारणी को कि जहाँ पे मोस्ले ने आधुनिक आवर्त सारणी बनाया था। क्लियर है, जो कि परमाणु संख्या पे डिपेंडेबल थे। चलिए क्वेश्चन नंबर छः चलते हैं, क्या लिख रहा है, एक विद्युत तापक एक मिनट में तीन सौ बीस जूल एक चार ओम प्रतिरोधक को आपूर्ति करता है, तो ए में स्थित स्थिर धारा प्रवाह क्या होगी। तो फ्रेंड्स आप लोग को एक फार्मूला मैं बताता हूँ, उसी के बिहाफ पे आप लोगों को करना पड़ेगा। चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ, ध्यान से सुनेगा। सबसे पहले आप लोग को स्थिर धारा प्रवाह बोलेगा तो देखिए एच का फार्मूला होता है क्लास टेंथ में आप लोग सिद्ध किए होंगे, आई स्क्वायर आर टी होता है, आई स्क्वायर आर टी होता है। और हम लोग को क्या निकालना, धारा निकालना, नहीं आई स्क्वायर का अगर आप लोग वैल्यू निकालना चाहते हैं तो सबसे पहले एच बाई क्या कीजिए, आर टी लिखिएगा, एच बाई आर टी लिखना पड़ेगा। क्लियर है। अब अगर आप लोग फोकस करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो आप लोग देखिए सबसे पहले एच का वैल्यू कितना लिख रहा है, तीन सौ बीस जो लिख रहा, तो तीन सौ बीस लिख दिया हूँ। अब देखा है तो आर, आर का वैल्यू कितना लिख रहा है, चार ओम लिख रहा, और टी, टी का वैल्यू एक मिनट लिख रहा। तो होपफुली फ्रेंड आप लोगों को पता हो एक मिनट में कितना सेकंड होता है, साठ सेकंड होता है। अब आप लोग इसको सॉल्व कीजिए, देखिए चार का पारा में बत्तीस कितना था, आठ बार में, तो आठ बटा छः आ चुका है। तो आई स्क्वायर का अगर आप लोग देखते हैं वैल्यू, तो आई स्क्वायर का वैल्यू आप लोग आप लोग के बीच में आ चुका आठ बटा छः। अब हम लोग क्या करेंगे, इसे कैंसिल करते हैं तो ये फोर बाई थ्री आ चुका है। क्लियर है। अब फ्रेंड्स हम लोग क्या करेंगे, आई स्क्वायर को यहाँ पे अंडर रूट देंगे तो फोर बाई थ्री करेंगे। तो होपफुली फ्रेंड्स आप लोगों को पता होगा, देखिए आई का वैल्यू क्या आ रहा है, under root four by three आ रहा, फोर बाई थ्री, जो कि फ्रेंड्स इसे अगर आप लोग तोड़ते हैं तो फोर किसका होता है, स्क्वायर रूट टू का होता है, और थ्री किसी के नहीं होता है, यहाँ पे टू बाई रूट थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अगर आप लोग ऑप्शन पे फोकस करते हैं तो option number B is the right answer. Clear है।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा आ चुका है। देखिए एक द्रव में, एक पात्र में द्रव की मात्रा मात्रा की आभासी गहराई 15 सेंटीमीटर और इसकी वास्तविक गहराई 20 सेंटीमीटर है, तो द्रव का अपवर्तनांक निकालना। तो फ्रेंड्स द्रव का अपवर्तनांक यानी म्यू निकालने के लिए आप लोग फार्मूला याद कर लीजिए, वास्तविक गहराई बटा आभासी गहराई, यानी कि देखिए रियल रियल हाइट या डीप बाय वर्चुअल, यानी ए लिख सकते हैं, आर बाय ए लिख सकते हैं, ठीक है। तो रियल अगर आप लोग देखते हैं तो 20 था और वर्चुअल कितना था फ्रेंड्स, 15 था। तो अगर आप लोग इसे डिवाइड करते हैं तो आपको प्राप्त होगा 3.33 आएगा, 3.33, जो कि ऑप्शन नंबर डी में आप लोग क्लिक कर सकते हैं। क्लियर, सॉरी 3.33 नहीं आएगा, 1.33 आएगा, सॉरी मिस्टेक हो गया, तो 1.33 आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में आप लोग क्लिक कर सकते हैं। I hope आप लोग को क्लियर हुआ होगा। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिख रहा। एक सूची छिद्र कैमरा के लिए निम्नलिखित में से सही कथन को चुनिए। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, एक सूची छिद्र कैमरा के लिए प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। क्या करता है ये? सीधी रेखा में गमन करता है, तो ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि विस्थापन फाई बल एफ की दिशा में है तो किया गया कार्य क्या होगा? तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोगों को जानना पड़ेगा, देखिए वर्क डब्ल्यू बराबर वर्क होता है, तो वर्क क्या होता है, विस्थापन गुना फोर्स होता है। विस्थापन को हम लोग फाई लिख सकते हैं इंटू फोर्स यानी कि एफ लिख सकते हैं। क्लियर है। और फ्रेंड्स इसमें आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, यदि बल एफ और विस्थापन एस के बीच थीटा कोण बनता है, तो अगर थीटा कोण बनता है तो डब्ल्यू का जो फॉर्मूला होता है एफ इंटू एस होता है, उसके साथ साथ आप लोग कॉस थीटा का प्रयोग करते हैं। क्या प्रयोग करते हैं? कॉस थीटा का प्रयोग करते हैं। क्लियर है। अब इसी में आप लोग याद रखिएगा, कार्य एक प्रकार का अदिश राशि है और कार्य का जो एस आई मात्रक होता है जूल होता है। क्या होता है ये? जूल होता है। चलिए आप लोगों की कंडीशन और मैं बताना चाहता हूँ। देखिए सबसे पहले फोर्स हो गया, इसके साथ फ्रेंड्स आप लोग ये फाई याद कीजिए। फाई क्या है? एक प्रकार का ये विस्थापन है। ये दोनों देखिए, इसमें थीटा के बारे में बता रहा हूँ। देखिए ये थीटा अगर आप लोग का जीरो डिग्री है, क्या ये अगर जीरो डिग्री है तो दोनों क्या होंगे, समांतर होंगे, यानी कि दोनों क्या होंगे, पैरेलल होंगे। और जीरो डिग्री में हमेशा याद रखिएगा इसका मैक्सिमम वैल्यू होता है, यानी कि पॉजिटिव वे में वैल्यू होता है। तो किया गया कार्य क्या बोला, देखिए विस्थापन एफ की दिशा में यानी सेम दिशा में है, तो ये क्या होगा, अधिकतम होगा और पॉजिटिव होगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये आप लोग को ध्यान में रखिएगा। वही फ्रेंड्स अगर अपोजिट रहता है तो माइनस में चला जाता है। देखिएगा सबसे पहले देखिए थीटा का वैल्यू अगर 90 डिग्री है तो फ्रेंड्स इसका वैल्यू जो होता है जीरो निकलेगा। अगर वही अगर थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री है तो उसका वैल्यू अधिकतम पॉजिटिव आएगा, और थीटा का वैल्यू अगर 180 डिग्री है तो उसका वैल्यू आप लोग का नेगेटिव के रूप में आएगा। ये तीनों कंडीशन को आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए एफएम प्रशासन प्रसारण में उच्चतम मॉड्यूलन आवृत्ति है, तो चलिए इसके बारे में आप लोगों को बताना चाहता हूँ, यानी टेन। देखिए सबसे पहले एफएम के बारे में बताना चाहता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड एफएम के बारे में आप लोग जानिए। देखिए एफएम का फुल फॉर्म क्या होता है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। देखिए फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होता है, ठीक है। चलिए इसी के बारे में आप लोगों को बताना चाहता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स इसमें आप लोग दो कंडीशन को याद रखिएगा। देखिए एफएम का फुल फॉर्म होता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, और light of velocity of light जो होता है, देखिए सी का फार्मूला जो होता है भी इंटू लैम्डा होता है। क्लियर है। अब लैम भी जो होता है फ्रीक्वेंसी होता है, लैम्डा क्या होता है, वेवलेंथ होता है। तो इसी के भी पे आप लोग कीजिए तो एक मेगा हर्ट्ज जाता है, यानी एक मेगा हर्ट्ज जाएगा, यानी right answer option number D होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह चलते हैं। एक इलेक्ट्रॉन चार गुना ten to power seven metre per second की रफ्तार से।